Hello students welcome to the sixth class on current affairs नहींस class में हम क्या discuss करेंगे सबसे पहले तो हम पूरा territory जम्मूंड किश्मीर इसको understand करेंगे क्योंकि निउस में जम्मूंड किश्मीर को जनरली हम एक मानते हैं बट जमू इन किश्मीर का जो territory है बहुत हिस्सों में बटा हुआ territory है और एक हिस्से का एक अलग history है उसको समझेंगे Secondly हम इसको समझेंगे international relations के perspective में कि जो भी कुछ जमू इन किश्मीर में अभी recently हो रहा है उसके पीछे अफगानिस्तान का क्या role है United States of America का क्या role है और पाकिस्तान का क्या role है सबसे पहले हम understand करेंगे जमू इन किश्मीर का territory को understand करेंगे हम Generally यह सारे region को हम पूरे को जमू इन किश्मीर मान के चलते हैं एंड करेंट फेर के perspective में हम पूरे को इसी तरह से consideration में लेते हैं बट reality ऐसा नहीं है बहुत सारे regions में जमू इन किश्मीर बटा हुआ है यह जो टॉप वाला region है यह गिलगिट बाल्टिस्तान का region है यहाँ पे यह सक्षम वैली है यह जो region है यह अक्सई चिन का region है बाकी जो बचा हुआ है जमू इन किश्मीर का region है and यह वाला जो region है पाकिस्तान occupied किश्मीर का region है अलग हर हिस्से का एक अलग history है यह जो हिस्सा है गिलगिट बाल्टिस्तान का यह जो region है यह हंदोस्तान के साथ जोड़ा कभी भी यह हंदोस्तान का part नहीं रहा जब हंदोस्तान को अजादी मिली पाकिस्तान को भी अजादी मिली और जम्मूर और क्शमीर वाला रीजन भी अजाद हो गया बट ये जो गिलगिट बाल्टिस्तान वाला रीजन था because of a treachery of an army officer of British ये रीजन पाकिस्तान के साथ चला गया November 1947 में तो ये दगा दिया गया एक treachery हुआ एक cheating हुआ cheating की वज़े से जो major general थे उन्होंने lieutenant general थे जो आर्मी के ब्रेटिश आर्मी के उन्होंने इस रीजन को secede करा दिया तो secede होने में बहुत important role play किया है ब्रेटिश ने ये जो रीजन है ये अकसाई चीन का रीजन है इस रीजन basically belongs to China 1962 की war में चाईना ने इस रीजन को acquire कर लिया 1947 का जब वर लगा पाकिस्तान के साथ तो ये पाकिस्तान occupied किश्मीर वाला रीजन भी पाकिस्तान के पास चला गया तो अभी हम जिस हिस्से का बात करते हैं ये बचा हुआ हिस्सा है हमारे पास ना तो हमारे पास अकसाईचन का रीजन है ना हमारे पास गिलगेट पार्टिस्तान है ना ही हमारे पास पाकिस्तान occupied कश्मीर है तो अभी जो आर्टिकल 370 है इन अवर कॉंस्टिटीशन इस अप्लाईज implicitly to this entire region but अगर इंडिया के प्रस्पेक्टि में देखे हमारे पास जो टेरिटरी है तो यही वो हिस्सा है जिसके उपर 370 अप्लाई होता था अभी 370 को रिमूब करने के बाद इस इंटाइर रीजन इस बिकम पास इंडिया फॉर्मली तो अभी 370 का रेवोकेशन से अफगानिस्तान का क्या रोल है USA का क्या रोल है इस 370 को लेके 370 एकदम से किस तरह से आ गया एकदम से इसको रिवोक कैसे कर दिया गया रेवोकेशन के पीछे क्या कारण है सी युनाइट स्टेट्स अफ अमेरिका हैड अटैक्ड अफगानिस्तान इन ये 2001 9-11 का जब अटैक हुआ 2001 में उसके बाद में USA ने अफगानिस्तान के ऊपर अटैक कर दिया तो लगबग 19 साल हो गए हैं अफगानिस्तान में जो USA की जितनी भी आर्मी है वहां पर अभी भी प्रेजेंट है अभी भी फाइट कर रही है वहां पर टैरोरिज्म को दैट इस तालीबान को बट 19 साल में तालीबान को वो लोग डिफीट नहीं कर पाए हैं USA से अभी रीसेंटली USA में एलेक्शन होने वाले हैं सेकेंड टर्म के लिए डॉनल ट्रम्प फाइट करेंगे डॉनल ट्रम्प USA को यह दिखाना चाहते हैं कि फॉस्ट टर्म में उन्होंने बहुत अच्छे से फाइट कर लिया अफगानिस्तान के इश्यू को जितनी भी आर बुम एट टलिबान अगरिमें वित टलिबान इस पॉस्बल लोगों और बाकिस्तान के वोफ बॉस्ट टी इनलेविटेश्यू को घड़ टालिबान इस नच्छेशन लोगों टीप जा खिए। टलिबान इस आर्बाने से आरिकांट थे तलिजू को यह बढूंग से घर सा America in Afghanistan so the kind of equation India has with United States of America the equation that has improved in the few past years that equation might get deteriorated and if that equation will deteriorate there will be a lot of pressure on India from China there would have a lot of pressure from China and from the United States of America and fearing of this pressure of the futuristic situation that would have unfolded Narendra Modi government has done away with this article of 370 so Afghanistan is a very important role played in Afghanistan international relations decide what will happen Hindustan has made this region by revoking article 370 now do subscribe to this channel in case you have any sort of doubt you can contact my team at 84594 000 you can also join our video class packages and plus you can also practice answer writing on our software that is Magica that is available on brainyis.com so do visit this website and do read about this entire thing that I have discussed in the class in the current affairs section of brainy IAS I will be uploading the content with respect to this article 370 with respect to the regions of Pakistan so this was all for the day bye bye take care have a nice nice day